और मेरा ये संकल्प है कि इस देश में डीजल और पेट्रोल को हद्दपार करना है और मैंने अभी गोश्टना कि कि पास साल में पेट्रोल को समाप करेंगे अब इलेक्ट्रिक के वेहिकल आ रहे हैं मैं जब कईड़ा था तो लोग बोलते थे चार्जिंग कैसे होगा कहा होगा क्या होगा अब सब अठ गया आज ही मेरे पास टीबी एस कंपनी के मालिक आये थे बात कर रहे थे तो बोल रहे थे कि मैं टीबी के आमें इलेक्ट्रिक की स्कूटर की डिमांड बहुत बढ़ गई है अब हिंदुस्तान में बनी हुई टाटा और महिंद्र की इलेक्ट्रिक कार एक एक साल नहीं मिल रही है और मनोरलाल जी अब भारस सरकार में मेरा भी विभाग है हम सब लोग मिलकर पचास हजार इलेक्ट्रिक बसेश लेने की बात कर रहे हैं अब आपको मैं बताता हूं आप हरियाना में एक मिरने कर दीजिए कि तीन साल के अंदर डीजल की बसे समापत हो जाएगी सब भंगार में निकाल दो इसमें फाइदा है आपका एक डीजल की बस चलती है तो 100 से 110 रुपे किलोमेटर खर्चा है और हमारे एर कंडिशन इलेक्ट्रिक बस का खर्चा 41 वहाँ और आपको बताता हूं आपको फाइदा ही फाइदा मिलेगा ट्रांस्पोर्ट को यह मैं बता रहा हूं और इसलिए यह इलेक्ट्रिक बस के लिए आप पहले शुरुवात करिए दूसरी बात आपने ट्रॉली बस की किया है ट्रॉली बस इने ट्रा में जो ट्रायर पर चलती है जो केबल लगा कर चलती है आप मुझे प्रस्ता बेज़ दो अब आपने भेजा है नहीं तो मैंने अपने कॉंस्ट्यूसी में और हमारे जनरल भीके सिंग साथ के गाजियाबाद और नाकपूर के लिए पाइलेट प्रॉजेक्ट को प्रस्ता तयार कर दिया है आप भी भेज़ दो मैं ट्रॉली बस चला जूँगा उसका तिकेट 41 रुपे से भी 30 रुपे किलमेटर आएगा क्यूंकि उसमें लीठियम आयन बैटरी की ज़रुवत नहीं है और सब बसे से एर कंडिशन होगी और मेरा ये प्रयास है जिस पर मैं बहुत कंपनियों से बा लांच कर रहा हूं 40 तन का माल जाएगा ट्रक इलेक्ट्रिक का ट्रैक्टर इलेक्ट्रिक का अब आने वाले समय में बसे से इलेक्ट्रिक की कार इलेक्ट्रिक की कूटर इलेक्ट्रिक की पेट्रोल के लिए अगर 10 रुपए लगता है तो इलेक्ट्रिक के लिए एक रुप फिशन नहिंगे करता हूं मैंने तो टै कर दिया है कि मैं अधिजल पेट्रोल के गाड़े में बैठता हूं मैं इलेक्ट्रिक गाड़ी में बैठता हूं आप इ Länderalo के गाड़ी में बैठता आपको दोनों को मैं प्रार्थना करूंगा मैं भी इसान हो अब यह उचावल लगा कि किसान का भला नहीं होने वाला है अब किसान को अन्न दाता बनाने के बजाए उर्जादाता बनाईए यह किसान उर्जा तेहर कर सकता है एक कुवे से पानी निकलेगा पम से पानी शुद्ध होगा और एक करोण का इलेक्ट्रलाइजर लगा कर वो पानी से हड्रोजन और अक्सिजन अलग होगा फिर रोकन राइस से बना हुआ इथेनॉल जो बासत रुपे लिटर है वो जनरेटर सेट में यूज ह होगा और उससे उस ग्रीन हैड्रोजन को कॉंप्रेस किया जाएगा और रोड पर अपना वो गैस टेशन डालेगा जिसमें बस कार रख ग्रीन हैड्रोजन पर चलेगी ना प्रदूर्शन होगा एक तो कार 1200 किलो मिटर चलेगी मेरी कार 600 किलो मिटर चलती एक बार गैस भरन और इसके उपर फैक्ट्री चलेगी कोईला पेट्रोल आईल बंद हो जाएगा और मैं उन लेताओं में से नहीं हूँ कि जो बोलता है केवल जिसको डाउट होगा उसको मैं बोलता हूँ आजाओ मैं सब प्रयोग करता हूँ मेरे लेबार्ट्री में सब गाड़िया है और आपको सिद्ध करके दुंगा में दो लाख लिटर इथेनॉल परड़े तेहर करता हूँ मेरा आपसे एक अनुरोध है आप सब बैठे हुए लोगों से अब टोयेटो का हुंडाई का सुजुकी का सब गाड़िया अगले मैंने आ रही है अब ब्रोकन राइस से इथेनॉल बंद रहा है एक तन ब्रोकन राइस से 380 लीटर इथेनॉल तैयार हो रहा है हरियाना में आपने भी 10-20-25 प्रोजेक्ट सैंक्शन हुए है और इसी इथेनॉल के पंप लगा दो TVS बजाज और हीरो सब की स्कूटर आटो रिक्षा पेट्रोल पर नहीं इथेनॉल पर चलेगी और मैंने अभी आजे ही आप यहां आने के पहले मेरे पास पेट्रोले मंत्री आये थे और अब उनसे मेरी सर्चा हुई मैंने रुशिया लाए और इथेनोल की कैलरिक वैल्यू एने इथेनोल का एवरेज जो था वो पेट्रोल की तुल्ला में इथेनोल ज्यादा लगता था एक लिटर इथेनोल एक लिटर पेट्रोल बराबर एक लिटर तीन सो एमेल इथेनोल पर मैंने फरीदाबाद के इंडियन ओयल लेबार्टरी में रशियन सैंटिस को बुला कर वाँ प्रयोग किया, टेस्टिंग हुआ, मुझे इंडियन ओयल के चेर्मन वैद्या साव और रामकुमार जी जो है, उन्होंने का कि सर, we feel it is very difficult, मैंने का यार चिंता क्यों करते हो है कि टेकनलोजी सफल हुई है, तो देश का 20 टके पेट्रोल बचेगा, यहने समझ लो, 40,000 करोड रुपे देश का फाइदा होगा, उतना इंपोर्ट कम होगा, क्योंकि पेट्रोल की कैलरिक वैलू इथिनल के उपर आई, और भारत सरकार ने उस बात को स्विकार किया, आईडिया लोग जल्दी स्विकार नहीं गया, अब उस इथेनल का वैल्यू पेट्रोल के बराबार हो गया, तो यह पेट्रोल बंग करो, और सब गाड़िया पे इथेनल पर चलाओ, आपकी ट्रक, आपकी बसेश, आपकी कार, आपकी स्कूटर, और उसमें आप इथेनल का अबाव है 62 रुपे लिटर, और पेट्रोल का 120 रुपे लिटर, एवरेज उतना ही है, तो स्कूटर, आटो रिक्षा, और कार वालों का आधा पैसा बचेगा, और हरियाना और गुडगाओ का प्रदूशन, इस ग्रीन फ्यूवेल के कारण समाप्त होगा,